राश्टिये स्वास्त मिस्तन के तहट गाउं से लेकर सहिर तक विभिन अस्तरिय अस्पताल खोले गए हैं ताकि लोगों की स्वास्त की रच्छा हो सके प्रंत बहुत अफसोस की बात है उत्तर परदेश के जनपदम बेटकर नगर के अकबर पूर बलाग के सुन गाउं इस्तित उस हास्पिटल में सरकारी हंड पंप ना होने से परसो का काम बुरी तरह से परभावित है जिसके कारण इनम सहीत 25 गाउं के 20 हजार लोगों को काफी परिसानियों का सामना करना पढ़ रहा है यहाँ पे पानी की असुद्धा है दो साल से तिलोरी केस जो आती है उसके लिए पानी कहें लाना दूर से पढ़ता है उसके लिए बहुत दिक्कत होती है पहले तो दीस पचीस के साज आते थे इस समय कम हो गए यह पानी की असुद्धा ने दर्शन देवी आपके बच्चा कहां पैदा हुआ था दोस्पुर्ण असरकारी अस्पताल क्यों वहां गई थी यह पानी की दिक्कत थी एहां संसरकत परसव होती है और या जब करषये हैं पहले पानी पूंचते हैं रुपते हैं रातें को खाना पीने के लिए पानी चाहिए मरीच को, तो खाना पीने के लिए पानी नहीं पाते हैं, तो आपने इसके लिए परियास किया हैं? जी, हम लोग बहुत परियास किया हैं, कितना अपलिकेशन हैं, सीमो कि हैं डाले हैं, पियसीब डाले हैं, कोई सुनवाई नहीं हुई, सीमो साहिब भी आकर देखें, कहें लग जाएगा अभी तक, कुछ पता नहीं चला, हम सोच रहे हैं हैं, सरकारी हैंडपार लग जाए, तो जादा अच्छा होता, जाए हम लोग को भी परिशानी दूर हो जाती हैंगोज मरी जाते हैं, उन लोग की भी परिशानी दूर हो जाती हैं, कहिसे लगा नलका? आब वो प्रयास कि हों है मीटिंग कि हैं प्रयास कि ही पर लगा नालका और जमरे सब लोग के अगर वे रा था आप र लग गया रहागा दो अलग कर अज़ आ अरे हम लोग मेनाथ किये, आप लोग भी सहमत उसमें हूई, सब के मेनाथ से लग गया, तो आप कोई दिकत? आप कोई तो दिकत नहीं है, अच्छा, अब महीने में कितने परसों होते हैं? महीने में दस पंदरा हो जा रहे हैं, तो अब आप फुस आएं? जी, वीडियो के अधियम से समदाय के समस्याओं को उठाती रहूं, और उनके समस्याओं पर बदलाव लाती रहूं। मैं गायतरी उत्तर पुर्देश के जन्पदमबिटकर नगर से इंडिया अनहड के लिए।